की गुट-मॉर्डिंग ऑल अर्फ यू आज आपको करेंगे कि फ्रिग लेंगे तो इसको पर आएंगे और कैसे इसका यूज करेंगे ताकि बच्चा इसको सिंख सके अब देख रहे हैं इसको पूरे को कहते हैं कि आएवकस टूल क्या कहेंगे आएवकस टूल कहेंगे इस पूरे को आएवकस टूल करते हैं अब देखिये यहां पर यह बॉल दिख्रावगा आप लोग यह उपर भी बॉल है यह बूल है इसको बीट्स कहेंगे कि अपिच में एक रॉड है यहां पर बीच में रॉड है इसको ऐसा रॉड है ऐसा अ इसको मैंलिव रॉड कहेंगे कि अब नहीं है इसको वैल्यू रॉड कहेंगे अब देखिए वैल्यू रॉड के नीचे बीट्स है अगर वैल्यू रॉड के नीचे आपको बीट्स हो तो यह लोवर बीट्स का लाएगा लोवर बीट्स लोवर यह आपको लोवर बीट्स का लाएगा अगर वैल्यू रॉड के उपर बीट्स होगा यह आपको अपर बीट्स का लाएगा अपर बीट्स का लाएगा अब देखिए नीचे वाले बीट्स को लोवर बीट्स और उपर वाले विट्स का लाएगा अपके लिए लोवर बीट्स टाथ यह लोवर बीट्स है लोवर बीट्स है लोवड सीपर होकर व slipping haya शो बिट्स है लॉड फिर doet में जो होता है पोड़ा है वह जीना भी एक सा जोब है इस होसानाशल किसीफ्टा और अपर वेट्स भेलू अपर एपट सब्सक्राइब करें अब बच्चा इसको शुरू कहां से करें बच्चा इसको शुरू कहां से करें अब हम बताते हैं आपको कि इसको शुरू कहां से कर आप देखिए इसमें जिसमें बीट्स लगा हुआ है एक ऐसे लंबा है ऐसा अगर ऐसा हो तो यह रॉड कर लाता है रॉड रॉड कर लाता है अब देखिए यह आपकस जो है वह 13 रॉड आपकस है वान टू त्री पोर फाइव सिक्स एवन एट नाइन टेन एलेवन टुवेल ठर्टिन रॉड है अब चलिए अपना घर कौन हुआ कैसे पाचानेंगे देखिए इसमें वाइट एस पॉर्ट दिख रहा है फाइव वाइट एस पॉर्ट है तो बीच वाला जो वाइट एस पॉ पॉइन्ट होता है मिडल पॉयंट होगा यहीज से बच्चे सीकते हैं मिडल कॉइंट जो होता है किसी को वन्स कहते हैं फिल apple को में स्क ऐनगे ओंस िलांगbed क्या कहेंगे वांस रोड कहेंगे और सिवीजी पा-कल पर बॉच्चे 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 तक का नमबर लिख सकता है वन्स रोड पर बच्चा 0 से 9 तक का नमबर लिख सकता है अब यह मिडल पॉइंट हो गया तो यह वन्स हो गया और इसके ठीक बाहिं तरफ यह जो रोड है यह जो रोड है यह टेंस हो जाएगा अब देखिए यह टेंस हो जाएगा और टेंस पर टेंस रोड पर बच्चे 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 नमबर को लिख सकते हैं टेंस रोड पर इसके ठीक बगल में वांस, टेंस, हंड्रेड हंड्रेड रोड होगा हंड्रेड रोड होगा इसमें बच्चे 100, 200, 300 से लेकर 900 तक लिख सकता है अब देखिए भैल्यू रोड जो बीच में है इसको भैल्यू रोड क्यों कहते हैं इसको इसलिए कहते हैं कि कोई भी बीच नीचे का हो या उपर का हो जब इसमें टच होता है तो वैल्यू प्रियेट होता है दो दो एसे बच्चे रखते हैं टूल को ऐसे तो ऐसा रहता है तो अगर इसमें नीचे से कोई भी चुझ कर दिया और नीचे आधिया थो माइनिस हो गया ठीक इसद वाइब इसको टेश कर दिया तो कर्या को इस नन्ग से अना तो हम देखेंगे बरे टूल के जरी है अब देखेंगे बरे टूल के जरी हम लोग देखेंगे अब यहां देखेंगे चलिए यह यह को वंस हो गया कि वंस पर बच्चे रेकिन नम्बर लिखेंगे और बढरे में आपको बता दिया है जब इसमें टुक्स होगा तो प्लस और हटए गातो माइनस अब दख लिए आप सबको एक बार और समझे लिजिए इसको क्या कहेंगे ब vemos है यह सब लोआर कीश आए है और यह सब अपर इक साथ है लोऊर कमूल क्या होता है आपकली स्वर mentor करेंगे इस पर Ones पर जो बच्चे का घर होता है उस पर 0-9 लिखते हैं तो आप कैसे लिखेंगे Plus 1 Plus 2 Plus 3 Plus 4 One less कर देंगे 3 2 1 0 Plus 5 Plus 6 Plus 7 Plus 8 Plus 9 One less कर देंगे 8 फिर One less कर देंगे 11 फिर 5 अब हमको अगर 7 लिखना है तो ऐसे लिख लेंगे मैन्स शिक्स करना है तो पहले 5 को माइनस कर देंगे फिर One को माइनस कर देंगे ऐसे करेंगे इससे हूलों इस-पर लिखना शिखेंगे आपके लिए इस पर तो हमने इसको आपकिया तो वन हो गया अगर यह वांट से पर भीट टेंस से मंटिप्लाइब होता है जैसे इसको तक डिशमें करेंगे आप कहेंगे कि लोड़ का भर वन होता है यह वन होना चाहिए जो बात आपकी सही है लेकिन यह तेंस रूट पर है लेकिन देखिए वन वन क्या होता है 11 अगर 11 से हम वन माइनस कर देते हैं तो 10 हो जाएगा इस दन से 20 30 40 और 50 90 बच्चे लिखेंगे 10 रोट पर 100 रोट पर देखिए यह हो जाएगा आपको 100 100 100 200 300 400 500 900 90 हो गया 999 999 इस दन से बच्चे इस पर लिखते हैं अब तरिये यह हो गया बेसिक इसका जो हम आप लोग को बताएं अगर आपको लिखना हो यहाँ पर अगर आपको लिखना हो कि 8 कैसे लिखेंगे तो आप आसानी से 8 वंस रोट पर लिख सकते हैं अगर आपको लिखना हो 27 कैसे लिखेंगे 27 लिखने के लिए आपको दो रोट लेना परेगा वंस और तेंस लेना परेगा तो वंस और तेंस लिखेंगे तो वंस पर हम क्या लिखेंगे 7 वंस पर हम लिखेंगे आध ले गेकि एक लेंगे टेन्स पर क्या लिखाएंगे सी लिक्षे लेंगे इस हिए इस से से घ्रैन करेंगे लिखेंगे तो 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 नो लोट पर लिखेंगे और नाइने च्ना पर रखना पर अब चलिए इसको इसमें कैसे बीट को करें के लिए हम को चार फ़र्मूला सिखना परता है जिसको हम आप इसको करने जा हैं यह आप लोग नहीं लिख़िया होगा इसको हम इरेज करते हैं और इसके बारे में बतायाaison कि इसके पार्ट के बारे में इसको क्या कहते हैं उसके बाद इसको कैसे हम बीट को चलाना सिखेंगे आपकस पर उसके लिए कुछ फर्मूला त्यार कर दिये हैं इस पर आप लोग ध्यार देंगे जैसे देखिए आपकस पर्मूला आपकस को पीट्स को मूव करने के लिए आप लोग को यह चार फर्मुला की ज़र्पन डिरेक्ट मेथड दूसरा विक प्रेंड जित्रा स्मॉल प्रेंड चौथा कॉम्बिनेशन डिरेक्ट मेथड जो होता है जो वन्स पर ही आपको कैल्कुलेशन हो जागा जो बिना कैरी का जो एड स काला कि अब बिट एंप देकिया जदा लुड है जैसे हमारा ब्रेंड जो है वह नए सession ज़्यादा नहीं है जैसे ही चैन हो जाओ या तैन क्यों क्या करेंगे दू भाव बाट लेंगे करेंग दूभाव माट आ घेल लाई कि अधे आपका अर dialect intervention का होता है अदमी का फ्रेंड को नोखा है आदमी जानवर का जानवर का हुझा है और तो नंबर का फ्रेंड नंबर नहीं हो सकता है तो 5 5 10 ओता है 6 4 10 ओता है 7 3 10 ओता है 2 10 ओता है 9 1 10 ओता है 4 6 10 ओता है 3 plus 7 10 ओता है 2 plus 8 10 ओता है 1 plus 9 10 ओता है तो यह हो गया अब यह भी देखे लिए जैसे यह वी प्रेंद है अगर 9 का फ्रेंद निकलना हो तो 9 ओमली को चुपा लिजे 1 अगर 8 का निकलना हो तो 8 फिंगर चुपा लिजे 2 अगर 7 को निकलना हो 7 फिंगर चुपा लिजे 3 6 का निकलना हो 6 फिंगर चुपा लिजे 4 आजाएगा पिंगर चुपाली यह वाईवा जाएगा फॉर का निकालना भॉर की टो टो परन जा उख ? तो आपको नाइन एट सेवेन और शिक्स को ही हेल्प करता है यहां पर नाइन हम किये तो पाइब ममा चुप जाती है तो नाइन का पर हो गया है तो आपके लिए फिर पिंगर निकाल लिये ऑफिर निकाल लिये और फिर नाइन दो फाइब चुप गया सेंख करने का मतलब है कि इस दहन से आप पूरे फॉर्मूला पूरे फॉर्मूला अब हम इस फॉर्मूला का यूज हम नेक्स्ट वीडियो में आपको सिखाएंगे यह आपका थेओरी हो गया प्रैक्टिकल को हम आपकर्स पर करके दिखाएंगे उसमें आपको आपकर्स पर के वाल यह सिखना पड़ता है कि यह आउप कुमूब वान टू त्री फॉर फार फाइब शिक्स सेवेन एफ नाइन कि यह वर वन से लेकर नाइन तक के बीट को कितने धन से अपकर्स पर मूब किया जा सकता है वो सिख लेंगे तो आपका अपकर्स कंफ्लीट हो जाएगा और आप कोई भी बीट को आसानी से मूब कर सकते हैं फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जिसमें आपको जरूर करेंगे और फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए नन्यवाद